निजी बस ऑपरेटर संघ हिमाचल प्रदेश की राज्य स्तरीय बैठक नालागढ़ के होटल जी एस गार्ड में आयोजित हुई। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष राजेश पराशर हिमाचल सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि प्रदेश में बाहरी लोगों ऑल इंडिया टूरिस्ट जारी करने की प्रक्रिया बंद नहीं की गई तो सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। हिमाचल प्रदेश में बाहरी राज्यों के लोगों को ऑल इंडिया बस परमिट नहीं मिलना चाहिए। जब सरकार द्वारा बाहरी राज्यों की काउंटर साइन करवाने का प्रावधान है तो उसको परमिट देने की क्या जरूरत है। उन्होंने सरकार द्वारा बढ़ाए गए टोकन टैक्स पर बोलते हुए कहा कि वह सभी टैक्स देने के लिए तैयार है, परंतु जब वह टैक्स जमा ऑनलाइन करवाते हैं तो सरकार द्वारा नोटिफिकेशन जारी होने से दो साल पहले का दर्शाया जा रहा है। उसके अलावा 25 प्रतिशत पेनल्टी के साथ लिया जा रहा है और उन्होंने सरकार से मांग की है कि जिस दिन नोटिफिकेशन जारी की गई है उसी दिन से ली जाए। इस अवसर पर प्रदेश महासचिव मनोज राणा, उपाध्यक्ष Himachal taxi operator OP Thakur, BBN Himachal bus operator union के एवं नालागढ़ ट्रक ऑपरेटर सोसाइटी के अध्यक्ष जतिंदर ठाकुर, निर्मल सिंह बग्गाराम, नरेश चौहान, जतिंदर राणा सहित शामिल रहे। प्रदेश अध्यक्ष ने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि प्रदेश सरकार में कुछ अधिकारियों द्वारा राज्य से बाहरी लोगों को all India tourist bus permit देने की प्रक्रिया की जा रही है, जो कि हिमाचल के लोगों के हित में नहीं है और हिमाचल के बस ऑपरेटरों पर पड़ेगा, जिसका Himachal all India bus operator संघ द्वारा विरोध किया जाएगा। उन्होंने सरकार से मांग रखी है कि उनकी मांगों को ध्यान में रखकर फैसला लिया जाए। उन्होंने कहा कि जैसे हिमाचल में स्लीपर बसों को प्रतिबंधित किया गया, उसी तर्ज पर बावन सीटों से ज्यादा बसों के परमिट न दिए जाएं। इस मौके पर सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर उनकी मांगे न मानी गई तो वह सरकार के खिलाफ हर तरह का संघर्ष किया जाएगा।